किसान भाइयों और बहनों, नमस्कार। आज के इस अंक में हम लोग बात कर रहे हैं कम लागत की खेती के अंतर्गत बीज एवं उर्वरक प्रयोग में किस तरह से हम अपनी लागत में कमी ला सकते हैं। किसान भाइयों और बहनों, हम लोग जानते हैं कि जब भी हमको किसी खेती की तरफ जाना होता है या जिस भी फसल को हमें लगाना होता है, उसकी एक निश्चित बीज दर होती है, यानी कि एक एकड़ में या एक हेक्टेयर की फसल के लिए हमको कितने बीज दर की आवश्यकता होती है। और यही वो स्थान है, यही वो जगह है जहाँ से कि हम लोग अपनी लागत बढ़ाना शुरू कर देते हैं। पिछले वीडियो में जैसे कि आपसे खेत की तैयारी के बारे में बात हुई थी, उसी तरह से आज हम लोग बीज और उर्वरक प्रयोग की बात करेंगे। हमेशा याद रखिए किसान भाइयों, जो भी बीज आप उपयोग कर, उपयोग करने जा रहे हैं उसकी अंकुरण क्षमता 75% से अधिक होनी चाहिए। यानी कि अगर आप 100 बीजों का प्रयोग करते हैं तो उसमें से 75 बीजों का उगना आवश्यक है, अन्यथा वो बीज बिजाई करने के योग्य नहीं है। इसकी पहचान हम लोग कैसे करते हैं? हम लोग सब जानते हैं जवारे कैसे बोए जाते हैं, और हम लोग ये भी जानते हैं कि जिसके घर के जवारे अच्छे होते हैं, हम ये मानते हैं कि उसके घर में खुशहाली आएगी, और जिसके जवारे अच्छे नहीं होते हैं उसके घर में बीज अच्छा नहीं है, ऐसा माना जाता है। लेकिन ये परंपराएं क्या कहती हैं? ये परंपराएं ये कहती हैं कि हमको अंधविश्वास की तरफ नहीं जाना है, लेकिन हमको खेती में वैज्ञानिक ढंग को बनाए रखना है। तो जिस तरह से अच्छे जवारे का उगना अच्छी संपन्नता का द्योतक है, उसी तरह से बीजों का अच्छी तरह से अंकुरित होना आपकी अच्छी खेती का परिचायक है। तो बहुत ज़रूरी है कि बोने के पहले आप बीजों का अंकुरण परीक्षण कर लें। अगर आपका बीज अच्छा नहीं है तो आपको बीज बदलने की आवश्यकता है। 75% से कम दाने जमने पर आप अपने बीजों को बदल दीजिए। अगर आप ख़राब बीज का उपयोग करेंगे और अगर अनुशंसित मात्रा से अधिक बीज का प्रयोग करते हैं तो आप अपनी खेती की लागत बढ़ा लेते हैं। दूसरी बात, जब हम लोग बीजों को बोने के लिए लेके जाते हैं तो अधिकतर हम seed drill का उपयोग करते हैं, जो कि tractor चलित होता है या फिर बैल चलित भी हो सकता है। इस seed drill में आप हमेशा ध्यान दीजिए कि बीज के लिए और उर्वरक के लिए अलग-अलग जगह होती है। लेकिन अक्सर किसान भाई क्या गलती करते हैं कि बीज और उर्वरक को एक साथ मिलाकर वो उस ड्रम में भर देते हैं और दोनों ही जगहों से बीज और उर्वरक एक साथ निकलता है, जो कि गलत तरीका है। हमको क्या देखना है? हमें ये देखना है कि जो बीज वाली जगह है वहाँ पर हम बीज भरें और जो उर्वरक वाली जगह है वहाँ पे हम लोग उर्वरक भरें। अब इससे क्या होगा, जब भी बीज बढ़ता है या बीज अंकुरित होता है तो जड़ नीचे की तरफ जाती है और तना ऊपर की तरफ आता है। तो जब पौधा अपना खाना मिट्टी से लेना शुरू करता है तो वो जड़ के द्वारा लेता है, ना कि तने के द्वारा लेता है। सीड कम fertilizer ड्रिल या दो ड्रम वाला जो सीड seed drill होता है वो हमेशा उर्वरक को दाने से थोड़ा सा नीचे और उसके थोड़ी सी दूरी पर उसको स्थापित करता है और बीज अपेक्षाकृत ऊपर रहता है। तो जब जड़ निकलती है तो वो जहाँ पर उसको भोजन मिल रहा होता है, जो कि उर्वरक के द्वारा उसको मिलता है, जड़ उस तरफ फैलती है। जड़ों का विकास अच्छा होना, इसका मतलब यह है कि पौधे का विकास अच्छा होगा। तो हमेशा याद रखिए, बीज और उर्वरक को आपको साथ में मिलाकर नहीं बोना है, बल्कि उनको अलग-अलग ड्रम में रख के आप बोएं और एक ही tractor में अगर आप seed drill से बोएंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। तीसरी बात क्या होती है कि हमारे किसान भाइयों को ये नहीं मालूम है कि seed drill से बीज के गिरने की दर जो है हम वो नियंत्रित कर सकते हैं। ज़्यादातर seed drill गेहूं के लिए कैलिब्रेटेड होते हैं या उसके लिए वो सेट किए जाते हैं और उसको हमको अलग-अलग दानों के हिसाब से अलग-अलग तरीके से आ, सेट करना होता है। लेकिन हम लोग गेहूं की तरह ही पास-पास सारे बीज गिराते हैं और जिससे गड़बड़ी होती है, ख़ासतौर से दलहनी फसलों में। गेहूं हम लोग अक्सर 9 इंच की दूरी पर बीज गिरता है, लेकिन अगर सोयाबीन, मूंग, उड़द की हम बात करेंगे तो हमें इसमें 15 से 18 इंच की दूरी की आवश्यकता होती है। तो आप जब भी seed drill का उपयोग करें उसको कैलिब्रेट ज़रूर करवाएं, अर्थात उसको इस तरह से सेट करवाएं कि बीज दूरी पर गिरे। गेहूं का पौधा पास-पास रहने के बावजूद अच्छी तरह से पनपता है क्योंकि उसको सीधा बढ़ना होता है, जबकि दलहनी फसलों के पौधे जो हैं वो फैलते हैं और उन्हें ज़्यादा जगह की ज़रूरत होती है। जब पूरे पौधे को धूप नहीं मिलेगी, बढ़ने के लिए जगह नहीं मिलेगी, तो फसल में प्रतिस्पर्धा हो जाती है और फसल में उत्पादन जो है वो कम आता है। तो हमेशा याद रखिए कि बोनी के समय जो सीड कम fertilizer ड्रिल है उसको आप हमेशा कैलिब्रेट कराएंगे, सेट कराएंगे और उसको अलग-अलग फसलों की दूरी के हिसाब से निश्चित करना सीखेंगे। अगर आप tractor किराए का मंगाते हैं तो tractor के ड्राइवर को मालूम होता है कि seed drill को किस तरह से हमको संयोजित करना है और किस तरह से वो कौन सी फसल के हिसाब से उसको चलाएगा। तो याद रखिए, अगर कम लागत की खेती आपको करना है तो कौन से फसल में कितनी दूरी पर हमको बीज गिराने की व्यवस्था करनी है उसका संयोजन अवश्य कराएं। अगर आप खेती में पुराने हैं तो आप बीजोपचार के बारे में भी जानते होंगे। आपको मालूम होगा कि बहुत सारे रोगों, कीटों, इन सब की समस्या बचने के लिए हमको बीजोपचार करने की आवश्यकता होती है। किसान भाइयों, बीजोपचार करना किसी बच्चे को पोलियो का टीका लगाने के जैसा होता है। अगर हम बच्चे को बचपन में ही पोलियो का टीका लगवा देते हैं तो हमें मालूम है कि बच्चे को जीवन भर पोलियो नहीं होगा। लेकिन हमारे किसान भाई बीजों के साथ इस तरह की अनुशंसा का पालन नहीं करते हैं और वो क्या करते हैं, वो बीजोपचार नहीं करते हैं और सोचते हैं जब फसल में रोग लगेगा तो उसका नियंत्रण कर दिया जाएगा।
आप खुद ही सोचिए, बच्चे को पोलियो का टीका लगवा देना लाभदायक है या बड़े होने पर अगर उसको पोलियो का संक्रमण होता है तो उसको बैसाखी देना ठीक है। तो क्यों ना बीजों को भी हम इसी तरह से रोगों से संक्रमित होने से बचाएँ और सही तरीके से उनका बीजोपचार करें। अगले वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि कौन सी फसल में बीजोपचार के लिए किस तरह के रसायनों की या किस तरह के जैव रसायनों की हमको ज़रूरत पड़ती है, लेकिन बीजोपचार अवश्य करें। इसके साथ ही उर्वरकों के सस्ते विकल्प हमारे पास मौजूद हैं, जिन्हें हम जैव उर्वरक कहते हैं, या आप उन्हें rhizobium, PSB, azotobacter, blue green algae इन सब के नाम से जानते हैं। क्या आपको मालूम है कि अगर आप इनका उपयोग करते हैं तो आप अपने फसल में उर्वरकों पे होने वाले खर्चे को 25% तक कम कर सकते हैं? जी हाँ, ये कोई नई बात नहीं है, बल्कि ये वैज्ञानिकों द्वारा प्रमाणित है कि अगर आप 75% जो अनुशंसित उर्वरक हैं उनका प्रयोग करेंगे और 25% तक आप उर्वरकों की कमी कर सकते हैं अगर आप जैव उर्वरकों का प्रयोग करते हैं। तो बीजोपचार में ही आपको जैव उर्वरकों का प्रयोग करना चाहिए। राइजोबियम और पीएसबी जो है ये दलहनी फसलों के लिए और एजोटोबैक्टर और पीएसबी जो है ये धान्य फसलों के लिए हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर आप ये नहीं करते हैं तो आप अपनी खेती की लागत बढ़ा रहे हैं। तो याद रखिए कि आपको इनका उपयोग करना है। इसके अलावा भी जब हम रासायनिक उर्वरकों की बात करते हैं तो हमारे किसान भाई क्या करते हैं, एक ही तरह के उर्वरक का प्रयोग करते हैं, यानी कि वो सिर्फ डीएपी का उपयोग करेंगे या यूरिया डालेंगे। लेकिन हमको मालूम होना चाहिए कि तीन जो हैं जो कि ज़्यादा मात्रा में आवश्यक पोषक तत्व हैं, जिन्हें हम मेजर न्यूट्रिएंट्स कहते हैं, जो कि नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटैश होते हैं। तो लाल खाद को आप मत भूलिए। आपका soil health card जो कहता है उसकी अनुशंसा का पालन करिए। अपनी मिट्टी की जांच करा के आप soil health card बनवाइए, उसको पढ़िए और जानिए कि आपको आपकी मिट्टी में किस किस तरह की चीज़ों की कमी है और उनको आपको डालना है। इसके अलावा धान्य फसलों में अगर आप यूरिया की पूरी मात्रा एक ही बार में दे देते हैं तो भी आप अपनी खेती की लागत बढ़ा रहे होते हैं और उस उर्वरक का आपको उतना लाभ नहीं मिल पाता है। किसान भाइयों, कम लागत की खेती के लिए हमें ये भी जानना आवश्यक है कि उर्वरकों के प्रयोग का सही समय और सही विधि क्या है। तो आप यह भी सीखें कि उर्वरकों को सही समय पर कब डाला जाए, क्या आखिरी आखिरी जुताई या बखरनी के समय आपको डालना है, यानी कि जो कि बेसल डोज के रूप में उसको डालना है, या आपको स्प्लिट डोज में यानी कि फसल की अलग-अलग अवस्थाओं पर डालना ज़रूरी है। ये सब आपको कहाँ से पता चलेगा? आप अपने ज़िले के कृषि विज्ञान केंद्र में जाएं और पता करें। ये सारी जानकारियाँ आपको वहाँ के वैज्ञानिक आपकी ही भाषा में उपलब्ध कराएंगे। तो अपने कृषि विज्ञान केंद्र से परिचित होइए, अपने ज़िले के कृषि विज्ञान केंद्र को जानिए और वहाँ के व्हाट्सएप ग्रुप से या किसान मोबाइल संदेश वाले ग्रुप से ज़रूर जुड़ें और फ़ायदा उठाएं।
किसान भाइयों और बहनों, अगर ये वीडियो आपको लाभकारी लगा है तो इसको लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और नोटिफिकेशन की घंटी ज़रूर दबाएं।